श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल शिव भक्ति मार्ग में। आज की वीडियो में मैं आप लोग के साथ में महाशिवरात्रि के दिन हम सुबह या फिर पहले पहर का जो 8 मार्च के दिन हमारी महाशिवरात्रि पड़ रही है उसका पूजन हम किस प्रकार करेंगे, क्योंकि पहले पहर का जो मुहूर्त है वो है साढ़े छह से साढ़े नौ का शाम के समय में। तो पहले पहर में हम किस प्रकार से पूजा करेंगे या इस पूजा को आप सुबह कर रहे हैं तो आप कैसे करेंगे महाशिवरात्रि के दिन, हमें सरल विधि मैं आप लोग के साथ में शेयर कर रही हूँ कि आप किस प्रकार से पूजा अर्चना करेंगे। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा। इसी में मैं आप लोग के साथ में साधारण सामग्री भी शेयर कर रही हूँ और पूजा विधि भी शेयर कर रही हूँ। बहुत सरल विधि से इस पूजा को कोई भी कर सकता है, स्त्री पुरुष कुंवारी कन्या जो भी लड़के लड़की जो चाहे वो इस पूजा को कर सकते हैं। तो हमें पूजा कैसे करनी है वो ध्यान से देख लीजिए। सर्वप्रथम आप लोगों के साथ में सामग्री शेयर कर रही हूँ कि क्या क्या सामग्री लगेगी। पीला या सफेद वस्त्र ले लीजिएगा। चौकी लगाने से पहले गंगा जल छिड़क कर आटे और हल्दी से आपको स्वास्तिक का निर्माण करने के बाद चौकी की स्थापना करना है। फिर उसके ऊपर वस्त्र बिछा लीजिएगा, पीला सफेद कोई सा भी बिछा सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। शिव परिवार की स्थापना कर लीजिएगा। एक अखंड दीपक जो पूरी पूजा में चलेगा वो रख लीजिएगा। इसके बाद आचमनी के लिए थोड़ा सा जल रख लिया है मैंने यहाँ पे, सिंदूर माता गौरा के लिए रख लिया है। और जो पुष्प मैंने यहाँ पे रखे हैं, मुझे पीले सफेद रंग के पुष्प, गुलाब के पुष्प और जो नीला अकाओ सफेद अकाओ देख रहे हो, शमी पत्र आप देख रहे हो, बेलपत्र देख रहे हो, धतूरा देख रहे हो, इसमें जो भी चीजें आपको उपलब्ध हो जाती हैं, क्योंकि धतूरा और बेलपत्र तो चढ़ाई जाती है। तो और गणेश जी के लिए, माता गौरा के लिए मैंने लाल फूल रख लिए हैं, तो जो उपलब्ध हो जाए वो रख लीजिएगा। एक तांबे के पात्र में जल हमने रख लिया अभिषेक के लिए, अक्षत अबीर गुलाल हमने रख लिया है यहाँ पे। ये है शिवलिंगी, नागकेशर और भांग, क्योंकि आज के दिन विशेष रूप से चढ़ाई जाती है, तो जो मिल जाए आप ले आइएगा। भांग सब दुकानों पे सूखी मिल जाती है। और यहाँ पे काले तिल जो विशेष रूप से चढ़ाए जाते हैं। पूजन सामग्री में हमने भगवान के अभिषेक के लिए जो वस्तुएं रखी है, यहाँ पे मैंने एक बड़ी कटोरी में पंचामृत तैयार करा है, घी रख लिया है हमने, दूध, दही, घी, शक्कर, शहद, आपको सभी कुछ रख लेना है। और एक कटोरी में हमने मिक्स करके पंचामृत बना लेना है इन पांचों चीजों को। इसके पश्चात आरती के लिए हमने इत्र रखा हुआ है, दीपक रखा हुआ है, दीपक से हम आरती करेंगे। धूप बत्ती रख ली हमने, इत्र रख लिया। चने की दाल मैं विशेष रूप से शिवलिंग पे चढ़ाती हूँ शिवरात्रि के दिन, तो आप भी अगर यदि कुछ चढ़ाना चाहते हैं सूखा अनाज तो वो चढ़ा सकते हैं। और यहाँ पे पीला चंदन का हम प्रयोग कर रहे हैं जो कि शिवजी को चढ़ाया जाता है। आपके पास सफेद चंदन हो तो सफेद चीज, सफेद चंदन ले लीजिएगा आप। ये काशी का अष्टगंध चंदन है, यही मैं अक्सर भगवान की पूजा में प्रयोग करती हूँ। बहुत तरह के चंदन मिल जाते हैं, आपको जो मिल जाए वो ले लीजिएगा। और यहाँ पे हमने कलावा वस्त्र स्वरूप भगवान को चढ़ाने के लिए रखा और एक हमने जनेऊ रख लिया है। बहुत साधारण विधि बता रही हूँ। भोग के लिए मैंने यहाँ पे मुझे पेड़े मिल गए थे तो मैंने पेड़े रख लिए हैं। आप मखाने की खीर का भोग लगा सकते हैं, सफेद पेड़े ला सकते हैं। मौसमी हमने फल रख लिए हैं यहाँ पे और भगवान के लिए जल रख लिया है। तो ये जो विधि बता रही हूँ इससे कोई भी पूजा कर सकता है, बहुत ही साधारण सी विधि है। इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो आपको बहुत आसानी से ही घर में मिल जाती है। बहुत सरल तरीके से आज की वीडियो में आप लोग के साथ में शेयर कर रही हूँ, बाहर से आपको कुछ भी लाना नहीं पड़ेगा। तो अब जब आप पूजन प्रारंभ करेंगे शाम का साढ़े छह से साढ़े नौ बजे का पहले पहर का पूजन है और शिवरात्रि के दिन या शिव जी की पूजा का जो मुहूर्त होता है वो प्रदोष काल का ही माना गया है। शाम में स्नान करके आप इस पूजन को प्रारंभ करें। सबसे पहले हम दीप देवता के नीचे थोड़े से अक्षत रख रहे हैं, स्थान दे रहे हैं उन्हें। इसके पश्चात जो पहला फूल है वो हम भगवान के सामने रखेंगे, भगवान को स्मरण करते हुए। और सबसे पहले हम हाथ को धो के शुद्ध कर लेंगे, हमें कोई भी अशुद्धि ना रहे। इसके पश्चात तीन बार उल्टे हाथ से उल्टे हाथ में जल लेके सीधे हाथों से नेत्रों पर लगाया जाता है अपने शुद्धिकरण के लिए। इसके बाद ओम केशवाय नमः, ओम माधवाय नमः, ओम विष्णवे नमः कहते हुए हम जल का आचमन करते हैं अपने आंतरिक शुद्धिकरण के लिए। इसके बाद हाथ धोकर आप स्वच्छ कर लीजिए। इसके पश्चात ही आपको पूजन आरंभ करना होता है, चाहे पूजा छोटी हो चाहे पूजा बड़ी हो, इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। किसी भी पूजा को आप डायरेक्टली प्रारंभ नहीं करते हैं। इसके पश्चात ओम अपवित्रो पवित्र नमः कहते हुए, यानी कोई भी सामग्री में अपवित्रता हो तो उसे आप दूर कर दीजिए, इसलिए जल में यहाँ पे छिड़क रही हूँ। सबसे पहले दीप देवता का हम आह्वान करके पूजन अर्चन करेंगे। सबसे पहले दीप देवता के लिए ही हम दीपक प्रज्वलित करते हैं। और क्या होता है, अग्नि आपका साक्षी होती है पूजा की, इसलिए यहाँ पे सर्वप्रथम हमने दीपक प्रज्वलित करा। जल का छींटा देते हुए सबसे पहले हम दीप देवता को स्नान का भाव से जल का छींटा दे दिया हमने। फिर शिव परिवार पे जल का हमने छींटा दे दिया है। इसके पश्चात अब जो दीपक देवता हमने प्रज्वलित कर लिए दीपदेव, उनका हम पूजन करने से पहले ही गणेश जी का सर्वप्रथम हम पूजन कर देंगे। यहाँ पे चंदन लगा दिया, अक्षत लगा दिया हमने। इसके पश्चात हम भगवान को पुष्प वगैरह अर्पित कर देंगे, गुलाल, जो भी आप चीजें भगवान को यहाँ पे गणेश जी को अर्पित करना चाहते हैं। मैंने यहाँ पे वस्त्र चढ़ा दिए हैं, पुष्प वगैरह सब कुछ चढ़ा दिया है। इसके पश्चात जो सिंदूर है, सिंदूर से हम माँ गौरा का तिलक करेंगे और बचा हुआ जो सिंदूर आपकी उंगली में बचा था आप उससे अपनी मांग भी भर सकते हो यदि आप सुहागन महिला हो तो। इसके बाद में शिवजी और कार्तिक जी की कार्तिकेय जी को ना यहाँ पर मैं तिलक कर रही हूँ। तिलक करने के पश्चात उस पर हमने भगवान को अक्षत वगैरह अर्पित कर दिए हैं, शिव जी को और कार्तिकेय जी को। यहाँ पर हम वस्त्र प्रदान कर रहे हैं। वस्त्र में आप कलावा चढ़ा सकते हो, नहीं तो आप अन्य वस्त्र भी खरीद के ला सकते हो भगवान के लिए, परंतु साधारण विधि से बता रही हूँ, इसलिए जो चीजें हमारे पास उपलब्ध है उनसे ही पूजन अर्चन करेंगे। इसके पश्चात शिव परिवार का पूजन करने के पश्चात दीप देवता को हम ये भाव से प्रणाम कर लेंगे कि आप हमारी पूरी पूजा के साक्षी बने रहे, क्योंकि पहले ही हमने दीप देवता को स्नान यहाँ पे करवा दिया है और आप उन्हें भी चंदन तिलक वगैरह करके पुष्प वगैरह चढ़ा लीजिएगा। इसके बाद में अब जो मुख्य हमारा जो शिवलिंग का हमें स्नान करवाना है, आप आज के दिन यहाँ पे पार्थिव शिवलिंग का भी इसी विधि से पूजन कर सकते हो। और चार पहर का पूजन कैसे करना है वो भी मैं आगे आप लोग के साथ में डिटेल शेयर करूंगी। इसी तरह से पूजा होती है। पहले हमने कच्चे दूध से स्नान करवा दिया है शिव जी को, और आप मुझसे बार बार पूछते हो ये नर्मदेश्वर शिवलिंग है मेरे, तो अगर आपको भी चाहिए तो आज के दिन नर्मदेश्वर शिवलिंग की स्थापना आप अपने घर में कर सकते हो, कोई प्राण प्रतिष्ठा करने की जरूरत नहीं होती। तो यहाँ पर हम दूध, दही, घी, शक्कर, शहद, इन पांचों चीजों से भगवान का स्नान कराएंगे। और प्रत्येक वस्तु, जैसे दूध चढ़ाया उसके पश्चात हमें जल चढ़ाना है, दही चढ़ाया उसके पश्चात हमें जल चढ़ाना है, तो इसी तरह से भगवान का स्नान करवाया जाता है। एक के बाद एक चीजें हम नहीं चढ़ाते, बीच बीच में कुछ भी चीज चढ़ाने के बाद जल चढ़ाना आवश्यक माना गया है। तो आप इसी तरह से चाहें तो पार्थिव शिवलिंग का पूजन भी इसी प्रकार आप शिवलिंग बनाकर आज के दिन कर सकते हो। मैंने बताया आपको ग्यारह उपाय भी शेयर करे थे, आप लोग के साथ में वीडियो नहीं देखा तो एक बार जरूर देख लीजिएगा, उसमें सात उपाय करके वीडियो डला हुआ है, उसी के अंदर आपको सारी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। तो यहाँ पर अब हम क्या कर रहे हैं, पंचामृत से भगवान का अभिषेक करवा रहे हैं।
आप विभिन्न विभिन्न चीज़ों से अभिषेक कर सकते हैं, जैसे कुछ लोग गन्ने के रस से आज के दिन अभिषेक करते हैं, कुछ लोग भस्म से अभिषेक करते हैं। तो इस केवल ये साधारण विधि हम पंचामृत से यहाँ पे अभिषेक कर रहे हैं, क्योंकि क्या होता है कुछ लोग जॉब वगैरह करते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, उनके पास इतना समय नहीं होता, तो एक साधारण सी जो विधि है वही मैं आप लोग के साथ में शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे जब हमने पंचामृत से भगवान का अभिषेक कर दिया है, पतली धार से आप अभिषेक करें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप कर सकते हैं, ओम नमः शिवाय का जाप कर सकते हैं। और यदि घर में किसी को रोग है तो इस पात्र में जो जिससे मैं अभिषेक कर रही हूँ, जल के अंदर कुशा मिला के आप अभिषेक कर सकते हैं भगवान का, तो रोगों से मुक्ति मिलती है। और यदि घर में बहुत ज्यादा रोग है तो आप महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते हुए भगवान का पूजन कर लें। अब इस जल का क्या करना है, इस जल को आप सर्वप्रथम चरणामृत के रूप में भगवान के ग्रहण कर सकते हैं। दूसरा कार्य, इसी जल में थोड़ा सा साफ जल और मिला के अपने पूरे घर में छिड़क दें, जिससे कि अगर आपके घर में कोई भी नकारात्मक ऊर्जा होगी तो वह दूर हो जाएगी। परंतु ध्यान रखिएगा ये जल किसी के पैरों में ना आए। और इस संपूर्ण जल को जो बच जाता है अब आपके पास, इसे तुलसी के गमले को छोड़कर आप किसी भी अन्य गमलों में डाल सकते हैं। बस कहीं पर भी आपको ऐसी जगह नहीं डालना कि जहां पर किसी के पैर पड़े, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब शिवरात्रि के विशेष अवसर पर हम करेंगे भगवान का यहाँ पर विशेष थोड़ा सा श्रृंगार। सबसे पहले तो हम करेंगे भगवान की इत्र से मालिश, क्योंकि सर्वप्रथम अंग प्राशन के बाद में इत्र लगाया जाता है। और इत्र लगाने से भी कहते हैं यदि आप शादीशुदा हैं, दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनती है, तो प्रत्येक दंपति जो हमारे जोड़े हैं वो ज़रूर अभिषेक करें। और ये जो जलाधारी के मैंने बारे में आपको बता रही हूँ, जो बीच में मोटी सी लाइन होती है, ये अशोक सुंदरी की लाइन है, बीच में जो गोल भाग है ये माता के हस्तकमल है। और यहाँ पर इस तरह से मैं घर में अपनी स्थापना करके रखती हूँ शिवलिंग की, तो आप भी इस प्रकार स्थापना कर सकते हो। जलाधारी का मुख पूजा करते समय उत्तर की ओर होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसके पश्चात हमने इत्र से मालिश कर दी है भगवान की। अब हम भगवान को चढ़ाएंगे वस्त्र स्वरूपी कलावा। आप वस्त्र खरीद के भी ला सकते हो आज के दिन, परंतु यदि उपलब्ध नहीं है तो वस्त्र स्वरूप में आप कलावा चढ़ाएं। इसके पश्चात हम यहाँ पर जनेऊ चढ़ा रहे हैं। जनेऊ खाली कभी नहीं चढ़ाया जाता, तो यहाँ पर मैं पीला चंदन ही लगा रही हूँ। पीला जनेऊ भगवान को आप मत चढ़ाना, सफेद जनेऊ पर चंदन लगाकर ही भगवान को चढ़ाया जाता है, हल्दी नहीं लगाना होती। अब यहाँ पर हम अष्टगंध चंदन से कर रहे हैं भगवान का एक सुंदर सा सूक्ष्म रूप से श्रृंगार। जैसा आपसे बन जाए आप ऐसा करें, क्योंकि भगवान तो देखिए केवल सच्ची श्रद्धा भक्ति भाव जानते हैं। तो आज के दिन आप इस प्रकार से श्रृंगार वगैरह कर लीजिए। इसके पश्चात हम चढ़ाएंगे भगवान को अबीर, गुलाल, अक्षत यहाँ पर हमारे पास है। अक्षत का ध्यान रखिएगा, अक्षत साबुत होने चाहिए, टूटे हुए नहीं होने चाहिए। शिवलिंगी, नागकेशर, भांग, ये आपको पूजन सामग्री की दुकान पर ही मिलती है। तो पूरी शिव पूजा में जितनी भी प्रकार की आप शिव पूजा करते हैं सब में इसका प्रयोग किया जाता है। और भांग महादेव को अत्यधिक प्रिय भी है, तो इसीलिए मैं भांग हमेशा रखती हूँ। यहाँ पर मैं चने की दाल के कुछ दाने चढ़ा रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे आज के दिन हरे मूंग चढ़ा सकते हैं और बहुत तरह के आज के दिन चीज़ें भगवान को चढ़ाई जाती हैं। और इसके पीछे चने की दाल चढ़ाने के पीछे कारण भी है, चने की दाल को स्वर्ण समान माना गया है। तो आज के दिन चने की दाल अर्पित करना मतलब सोना अर्पित करना कहा जाता है, तो इसलिए यहाँ पे मैं चने की दाल चढ़ा रही हूँ। और विशेष मनोकामना पूर्ति के लिए मैं आपके साथ में बेलपत्र के उपाय भी शेयर करूंगी अभी।
यहाँ पे मैंने बेलपत्ती पे राम लिखकर जिस प्रकार से मुद्रा में चढ़ाया है उसी मुद्रा में आपको चढ़ाने हैं। अंगूठे और छोटी उंगली का, सॉरी जो फर्स्ट फिंगर है और लास्ट वाली फिंगर का आपको यूज नहीं करना है। इसी विधि से भगवान पे बेलपत्र चढ़ाया जाएगा। इसके पश्चात भगवान का फूलों से सुंदर सा मैं यहाँ पे श्रृंगार कर रही हूँ। आपको जो भी फूल उपलब्ध हो जाते हैं, कनेर के पुष्प चढ़ाए जाते हैं, पीला कनेर होता है, सफेद कनेर होता है, केतकी का पुष्प हमें नहीं चढ़ाना है। तो धतूरा, यहाँ पे आपको जितनी चीज़ें उपलब्ध हो जाती है। आ, कुछ लोग आज के दिन बेलपत्र की माला भी चढ़ाते हैं शिवलिंग के ऊपर। तो जितना आपसे बन पड़े आप उतना करें, क्योंकि भगवान तो देखिए भक्ति भाव देखते हैं। तो कभी परेशान आप ये बिल्कुल भी मत होइए कि आज मुझे धतूरा नहीं मिला या मुझे, क्योंकि बेलपत्र और धतूरा थोड़ा मुख्य चीज़ मानी गई है। और बेलपत्र में एक चीज़ बता दूँ, आपको नहीं मिल पा रही है और आज के दिन ही खरीद के आपको लाके रख लेनी है, कल तक का रास्ता नहीं देखना, कल बेलपत्र तोड़ी नहीं जाएगी। तो बेलपत्र लाके धोकर साफ स्वच्छ करके उसे रख लें। अब हम यहाँ धूप दीप दिखाते हुए भगवान का पूजन अर्चन कर लेंगे। इसके पश्चात जब धूप दीप दिखाते हैं तो हमारे हाथ निर्माल्य यानी गंदे हो जाते हैं, तो उसे हमें एक बार धोकर साफ कर लेना होता है। और ये हर पूजा में आप ध्यान रखें, ऐसा नहीं आज की पूजा में आपको ध्यान रखना है। जब भी धूप दीप दिखाया जाता है, दीपक में से जोत हम जब ग्रहण करते हैं तो हमारे हाथ गंदे हो जाते हैं, तो उसे साफ कर लीजिए, कर लिया करें। इसके पश्चात भोग स्वरूप में यहाँ पर मैंने चने की दाल भी रखी है, तो आप चाहें तो चने की दाल का भी भोग लगा सकते हैं और आप चाहें तो फलाहारी वस्तुओं का भोग लगा सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी आपको मौसमी फल मिल जाते हैं, बेर मिल जाते हैं, शकरकंद मिल जाते हैं, वो चढ़ाएं। इसके पश्चात जब भोग रखते हैं तो 3 बार जल घुमाया जाता है, तो इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। अब यहाँ पर हम घंटी वगैरह बजा के, घंटी का नाद करने के पश्चात हाथ में थोड़े से अक्षत और पुष्प लेकर यदि हमसे पूजा में कोई गलती रह गई हो तो हम क्षमा प्रार्थना मांग लेंगे और भगवान के सामने हमने ये छोड़ दिए हैं। ये यहाँ पर हमारी पूजा संपूर्ण होती है। इसके पश्चात हम भगवान की कर लेंगे यहाँ पर आरती। आप आरती में कर्पूर गौरम कर सकते हो, भगवान की सूक्ष्म रूप से आरती कर सकते हो, जय शिव ओमकारा यदि आपको आरती आती है तो आप वो कर सकते हो। और अब कुछ भक्त पूछेंगे दीदी गणेश जी की भी आरती करनी है क्या? तो गणेश जी का अभी हमने प्रथम पूजन किया, तो पहले आप गणेश जी की आरती करें, इसके पश्चात में आप शिव जी की आरती करें। और हो सके तो आज के दिन कम से कम 108 बार ओम नमः शिवाय का जाप कर लें। घर में रोगों से मुक्ति चाहते हैं तो महामृत्युंजय मंत्र का जाप कर लें। आरती के पश्चात हम यहाँ पे भगवान को प्रणाम कर देंगे। चाहे तो यहाँ पे दक्षिणा भी आप कुछ ना कुछ एक ग्यारह इक्कीस रुपये रख सकते हैं। बहुत साधारण और सुंदर तरीके से आप इस पूजा को कर सकते हो। जिनके यहाँ बहुत ज़्यादा पूजा पाठ का विधान नहीं है वो इस सरल विधि से कर सकते हैं। मैंने आप लोगों के साथ में सारी विधियां शेयर करी है, सामग्री शेयर करी है। आज के दिन चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, जिनका विवाह नहीं हो रहा, गठबंधन किया जाता है माता गौरा और शिव जी का, तो गठबंधन आप जरूर करिएगा। बहुत सारे सुंदर सुंदर उपाय मैंने शेयर करे हैं, तो सारी चीज़ों को ध्यानपूर्वक आप देख लीजिएगा। और मैं सारी चीज़ों के आपके कमेंट देने की भी पूरी कोशिश करती हूँ, तो अभी भी मन में कोई दुविधा हो तो मुझसे बिल्कुल शेयर कर सकते हैं आप। और वीडियो यदि थोड़ा सा भी अच्छा और लाभप्रद लगा हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय माता रानी दोस्तों।